कारकम में मेरे साथ जुढ रहे केबिनेट के मेरे सभी सहियोगी गण, राज्यों के माननी राजपाल, सभी सम्मानित मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री, राज्य सरकारों के मंत्री गण, उपस्तित सिक्षावित, अध्यापग्गाण, सभी अभिभावक और मेरे पिर्याय युवासाथियों, नई राष्टिय सिक्षानीती को एक साल पूरा होने पर सभी देश्वासियों और विशेश कर सभी विद्यार्थियों को, बहुत बहुत सुपकामनाई, बीते एक वर्ष में देश के आप सभी महनभावों, शिक्षकों, प्रधानाचारियों, नितिकारों ने राष्टिय सिक्षानीती को धराप्तल पर उतारने में बहुत महनत की हैं, कोरोना के इस काल में भी लाखों नागरिकों से, शिक्षकों, राज्यों, आटोनोमस बॉडिस से सुझाव लेकर, टास्पोर्स बनाकर, नई सिक्षानीती का चरणबद तरीके से लागु किया जा रहा है, बीते एक बर्ष में, राष्यों सिक्षानीती को आधार बनाकर, अनेक बड़े फैसले लिए गए हैं, आज इसी कड़ी में, मुझे बहुत सारी नई योजनाएं, नए इनिसेटिवस, इसकी सुरुवात करने का सौफागे मिला है, साथ यह महत्वपुन अवसर ऐसे समय में आया है, जब देश आजहाजी के 75 साल का अम्रुत महोत्सम मना रहा है, आज से कुछी दिन बात, 15 अगस्त को हम आजहाजी के 75 साल में प्रवेश भी करने जा रहे हैं, एक तरह से नई राष्ट्रिय सिख्षानीती का इंप्लिमेंटेशन आजहादी के अम्रुत महोत्सम का प्रमुख हिस्सा बन गया है, इतने बड़े महापार्व के बीच राष्ट्रिय सिख्षानीती के तहट आज शुरू हुई योजनाएं, नए भारत के निर्माण में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी, भारत के जिस सुनहरे भविश के संकल्ब के साथ आज हम आजहादी का अम्रुत महोत्सम मना रहे हैं, उस भविश्य की और हमें आज की नई पीड़ी ही ले जाएगी, भविश्य हम कितना आगे जाएंगे, कितनी उचाई प्राप्त करेंगे, ये इस बात पर निर्भर करेगा कि हम अपने युवाओं को बरत्मान में यानि आज कैसी शुख्षा दे रहे हैं, इसलिए मैं मानता हूँ, भारत की नई राष्टिय शुख्षा नीती, राष्ट निर्मान के महायग्यने में बड़े फ्रेक्टर मैं से एक हैं, और इसलिए देश ने इस शुख्षा नीती को इतना आधुनिक बनाया है, इतना फ्यूचर रेड़ी रखा है, आज इस कारकम में जुड़े अधिकाउश महानुभाव, नई राष्टिय शुख्षा नीती की बारीक्यों से परिचीत हैं, लेकिन ये कितना बड़ा मिशन है, इस एहसास को हमें बार बार याद करना ही है, साथियों, देश भर से हमारे कई युवा स्ट्रेड़न्स भी इस कारकम में हमारे साथ हैं, अगर इन साथियों से हम उनकी आकांख्षों के बारे में, सपनों के बारे में पूछें, तो आप देखेंगे कि हर एक युवा के मन में एक नयापन है, एक नई उर्जा है, हमारे युवा बड़लाव के लिए पूरी तरह से तैयार है, वो इंतजार नहीं करना चाहता है, हम सब ने देखा है, कोरोना काल में कैसे हमारी सिक्षा विवस्ता के सामने, इतनी बड़ी चुनोती आई, स्टूडेंट्स की पढ़ाई का जीवन का डंग बदल गया, लेकिन देश के विद्यार्थियों ने तेजी से इस बड़लाव को एड़ अड़ आप किया है, ओन लाइन एजुकेशन अब एक सहज चलन बनती जा रही है, सिक्षा मंत्रा अले ने भी इसके लिए अनेक प्रयास किये हैं, मंत्रा अले ने दिक्षा प्लेटफॉर्म शुरू किया, स्वयम पॉर्टल पर पाठ्रगम शुरू किये, और हमारे स्टूरंट पूरे जोज से इनका हिस्सा बन गए, दिक्षा पॉर्टल पर मुझे बताया गया, कि पिछले एक साल में तेईसो करोड से ज्यादा हिट होना, यह बताता है कि यह कितना उप्योगी प्रयास रहा है, आज भी इसमें हर दिन करीब पांच करोड हीट हो रहे हैं, साथियों, 21 सदी का आज का युवा, अपनी व्यवस्ताएं, अपनी दुनिया, खुद अपने हिसाब से बनाना चाहता है, इसलिए उसे एक्स्पोजर चाहिए, उसे पुराने बंधनों, पिंजरों से मुक्ति चाहिए, आप देखिए, आज छोटे छोटे गाउं से कस्पों से निकले वाले युवा, कैसे कैसे कमाल कर रहे हैं, इनी दूर दराज इलाकों और सामान्य परिवारों से आने वाले युवा, आज टोक्यो ओलेम्पिक्स में देश का जंडा बुलंद कर रहे हैं, भारत को नई पहचान दे रहे हैं, ऐसे ही करोड युवा, आज अलग-अलग शेत्रों में असाधरन काम कर रहे हैं, और साधरन लक्षों की नीव रख रहे हैं, कोई कला और संस्कृति के ख्षेत्र में, पुरातन और आधुनिक के फ्यूजन से नई विधाओं को जन्म दे रहा हैं, कोई रॉबोटिक्स के ख्षेत्र में, कभी साइफाई मानी जाने वाली कलपनाओं को हकिकत में बदल रहा हैं, कोई आर्टिफिशल इंट्रिजन्स के ख्षेत्र में, मान्मियक शम्ताओं को नई उचाई दे रहा हैं, तो कोई machine learning में नए milestones की तैयारी कर रहा है, यानि हर सेत्र में भारत के युवा अपना पर्चम लहराने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, यही युवा भारत के start-up ecosystem को reversalize कर रहे हैं, इंडिस्ट्री 4.0 में भारत के नेत्रुत्व को तैयार कर रहे हैं, और डिजिटल इलिया को नई गती दे रहे हैं, आप कल्पना करिए, इस युवा पीडी को जब इनके सपनों के अनुरूप बातावरन मिलेगा, तो इतनी शक्ती कितनी जादा बढ़ जाएगी, और इसलिए नई राष्ट्रिय शिक्षानीती युवाओं को ये विश्वात दिलाती हैं, कि देश अब पूरी तरह से उनके साथ हैं, उनके हौसलों के साथ हैं, जिस आर्टिफिशल इंटलिजन्स के प्रोग्रेम को अभी लॉंच किया गया है, वो भी हमारे युवाओं को फ्यूचर ओरियेंटेड बनाएगा, AI-Driven Economy के रास्ते खोलेगा, शिक्षा में ये Digital Revolution पूरे देश में एक साथ आए, गाउं, शहर सब समान डुप से Digital Learning से जुड़े, इसका भी ख्यास ख्याल रखा गया है, नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्ट्चर यानि NDR और नेशनल एजुकेशन टेक्नलोजी फॉरम, NETF इस दिशा में पूरे देश में डिजिटल और टेक्नलोजिकल फ्रेमवर्ग उपलब्द कराने में एहम भूमी का निभाएंगे, युवा मन जिस दिशा में भी सोचना चाहे, खुले आकास में जैसे उड़दा चाहे, देश की नई शिख्षा व्यवस्ता उसे वैसे ही आउसर उपलब्द कराएगी, साथियों, बीते एक वर्ष में आपने भी ये महसूस किया होगा कि राष्ट्रिय शिख्षानीती को किसी भी तरह के दबाव से मुक्द रखा गया है, जो ओपनेस, जो ओपनेस पॉलिशी के लेवल पे है, वही ओपनेस स्टूडेंस को मिल रहे विकल्पों में भी है, अब स्टूडेंस कितना पड़े, कितना समय तक पड़े, ये सिर्फ बार्स और उनिवर्सिट नहीं तय करेगा, इस फैसले में स्टूडेंस की भी सहभागिता होगी, मल्टीपल एंट्री एंड एक्जीट की जो व्यवस्ता आज शुरू हुई है, इसने स्टूडेंस को एक ही क्लास और एक ही कोर्स में जकडे रहने की मजबूरी से मुक्त कर दिया है, आधुनिक टेक्नलोजी पर आधारित, एकेडेमिक बैंक अब क्रेडिट इस सिस्टिम से इस दिशा में स्टूडेंस के लिए revolutionary चेंज आने वाला है, अब हर युवा अपनी रूची में, अपनी सुविधा से कभी भी एक स्टिम को चूच कर सकता है, छोड़ सकता है, अब कोई कोर्स सलेक्ट करते समय ये डर भी नहीं रहेगा कि अगर हमारे decision गलत हो गया, तो क्या होगा, इसी तरह structured assessment for analyzing learning levels, यानि सफल के जरिये students के आकलन के भी वैज्ञानिक व्यवस्ता शुरू हुई है, ये व्यवस्ता आने वाले समय में students को परिशा के डर से भी बुक्ती दिढाएगी, ये डर जब युवा मन से निकलेगा, तो नए-नए skill लेने का साहस और नए-नए innovations का नया दोर शुरू होगा, संभावनाए असिम बिस्तार होगी, इसलिए मैं फिर कहूँगा कि आज नई राष्टिय शिक्षानिती के तहत, जो ये नए कारकम शुरू हैं, उनमें भारत का भाग्य बदलने का सामर्त है, साथ को हमने आपने दसकों से ये माहुल देखा है, जब सम्झा जाता था कि अच्छी पढ़ाई करने के लिए विदेशी जाना होगा, लेकिन अच्छी पढ़ाई के लिए विदेशों से स्टूड़न्स भारत आएं, वेस इंस्टिटूशन्स भारत आएं, ये अब हम देखने जा रहे हैं। ये जानकारी बहुत उत्सा बढ़ाने वाली हैं कि देश की डेड़ सो से ज़्यादा उनिवर्सिटीज में आफिस अब इंटरनेस्टनल एफर्स थापित किये जा चुके हैं। भारत के हाईर एजुकेशन इंस्टिटूट्स अंतराश्च्य स्तर पर रिसर्च और एकडेमिक में और आगे बढ़े इसके लिए आज नई गाइडलेंज भी जारी की गई हैं। साथियों, आज बन रही संभावनाओं को साकार करने के लिए हमारे युवाओं को दुनिया से एक कदम आगे होना पड़ेगा, एक कदम आगे का सोचना ही पड़ेगा। हेल्थ हो, डिफेंस हो, इंफास्ट्रक्चर हो, टेकनलोजी हो, देश को हर दिशा में समर्थ और आत्मनिर्भर होना होगा। आत्म निर्भर भारत का ए रास्ता स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नलोजी से होकर जाता है जिस पर एनीपी में विशेश ध्यान दिया गया है मुझे खुशी है कि बीते एक साल में बारा सो से ज़्यादा उच्च सिक्षा संसानों में स्किल डेवलप्मेंट से जुड़े सेक्डो नए कोर्सेस को मज़ूरी दी गई है साथियों सिक्षा के विशे में पुझ्य बापु मात्मा गांधी कहां करते थे राष्ट्य सिक्षा को सच्चे अर्थ्व में राष्ट्य होने के लिए राष्ट्य परिस्थितियों को रिफ्लेक्ट करना चाहिए बापु के इसी दुरदर्सी विचार को पुरा करने के लिए स्थानिय भाशाओं में मदर लेंग्वेज में सिक्षा का विचार एनिपी में रखा गया है अब हायर एजुकेशन में मीडियम अफ इंस्ट्रक्शन के इसके लिए स्थानिय भासाओं भे भी एक विकल्प होगी मुझे खुची है कि आठ राज्यों के चौदा इंजिनिरिंग कॉलेज पांच भारतिय भाषाएं हिंदी, तमील, तेलुगू, मराथी और बांगला में इंजिनिरिंग की पढ़ाई शुरू करने जा रहे हैं इंजिनिरिंग के कोर्स का ग्यारा भारतिय भाषाओं में ट्रांस्लेशन के लिए एक टूल भी डेवलप किया जा चुका है छेत्रिय भाषा में अपनी पढ़ाई शुरू करने जा रहे हैं चात्र चात्राओं को मैं विशेष बधाई देना चाहता हूँ इसका सबसे बड़ा लाब देश के गरिब बर्क को गाओं कस्बों में रहने वाले मद्यम बर्क के स्टूडेंस को दलीत पिछडे और आदिवासी भाई बहनों को होगा इनी परिवारों से आने वाले बच्चों को सबसे जादा लेंगवेट डिवाइड का सामना करना पड़ता था सबसे जादा नुक्षान इनी परिवार के होनहार बच्चों को उठाना पड़ता था मात्रु भाषा में पढ़ाई से गरीब बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ेगा, उनके सामर्थ और प्रतिभागे साथ न्याय होगा, साथियो प्रारंबिक शिक्षा में भी मात्रु भाषा को प्रोसाइद करने का काम शुरू हो चुका है, जो विद्या प्रवेश्ट प्रोग्रेम आज लॉंच किया गया, उसकी भी इसमें बहुत बड़ी भूमी का है, प्ले स्कूल का जो कंसेप अभी तक बड़े शहरों तक ही सिमीत है, विद्या प्रवेश्ट के जरिये वो अब दूर दराज के स्कूलों तक जाएगा, गाउं गाउं जाएगा, ये प्रोग्राम आने वाले समय में यूनिवर्सल प्रोग्राम के तौर पर लागू होगा और राज्य भी अपनी अपनी जरुवत के हिसाब से इसे लागू करेंगे, यानि देश के किसी भी हिस्से में, बच्चा अमीर का हो या गरीब का हो, उसकी पढ़ाई खेलते और हसते हुए ही होगी, आसानी से होगी, इस दिशा का ये प्रयास है, और जब शुरुवात मुस्कान के साथ होगी, तो आगे सफलता का मार्ग भी आसानी से ही पुरा होगा, साथियों, आज एक और काम होगा है, जो मेरे रिदे के बहुत करीब है, बहुत संबेदन सिल है, आज देश में तीन लाग से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं, जिनको स्विक्षा के लिए सांकेतिक भाषा की आवश्यक्ता पड़ती है, इसे समझते हुए, भारतिय साइन लेंग्वेज को पहली बार एक भाषा विशय यानि एक सब्जक्त का दर्जा प्रदान किया गया है, अब छात्र इसे एक भाषा के तौर पर भी पड़ पाएंगे, इसे भारतिय साइन लेंग्वेज को बहुत बढ़ावा मिलेगा, हमारे दिव्यांग साथियों को बहुत मदद मिलेगी, साथियों आप भी जानते हैं कि किसी भी स्टूडेंट की पूरी पढ़ाई में उसके जीवन में बड़ी प्रेणा, उसके अध्यापक होते हैं, और हमार यहां तो कहा गया है, गुरोण प्राप्ते यत यतत न अन्य अत्रापी अभ्यते, अर्थात, जो गुरु से प्राप्त नहीं हो सकता, वो कहीं प्राप्त नहीं हो सकता, यानि ऐसा कुछ भी नहीं है, जो एक अच्छा गुरु, अच्छा शिक्षक मिलने के बाद दुरलब हो, इसलिए राष्टिय शिक्षा नीती के फर्मुलेशन से लेकर, इंप्लिमेंटेशन तक हर स्टेट पर हमारे शिक्षक सक्क्रिय रुप से इस अभ्यान का हिस्सा है, आज लॉंच हुआ, निस्ठा 2.0, ये प्रोग्राम भी इस दिशा में एक एहम भूमी का निभाएगा, इस प्रोग्रेम के जरिये देश के शिक्षकों को आधुनिक जरुरतों के हिसाब से ट्रेनिंग भी मिलेगी, और वो अपने सुझाव भी विभाग को दे पाएंगे, मेरा आप सभी सिख्षकों से, एकेडेमिशन से अनुरोध है कि इन प्रयासों में बढ़ चड़कर के हिस्सा लीजिए, अधीक से अधीक योगदान दीजिए, आप सभी सिख्षा के खेत्र में इतना अनुभव रखते हैं, व्यापक अनुभव के धारग है, इसलिए जब आप प्रयास करेंगे, तो आपके प्रयास राष्ट को बहुत आगे लेकर जाएंगे। आपके जीवन में ये सरनिम अउसर आया है कि आप देश के भविष का निर्मान करेंगे, भविष की रूप रेखा अपने हाथों में खिचेंगे। मुझे पूरा विश्वास है, आने वाले समय में जैसे जैसे नई राष्टिय शिक्षा नीती के अलग अगलग फिचर्स हकीकत में बढ़ लेंगे, हमारा देश एक नए यूग का साक्षात कार करेगा, जैसे जैसे हम अपनी हुआ पीड़ी को एक आधुनिक और राष्टिय शिक्षा व्यवस्ता से जोड़ते जाएंगे, देश आजहादी के अमरुत संकल्पों को हासिल करता जाएगा, इनी शुप कामनाओं के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ, आप सब स्वस्त रहें और नई उर्जा के साथ आगे बढ़ते रहें, बहुत बहुत धन्यवाद,